नमस्कार दोस्तों स्वागत एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नगर निगम में निकले हुई बंपर भरती के बारे में तो दोस्तों मुनिसिपल कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया की तरफ से आपकी बहुत बड़ी बंपर भरती आ चुकी है ओल इंडिया लेवल की 12,902 पदों पे आपके आवेदन मांगे जा रहे हैं ओफिशिल वेबसाट का लिंक आपको में प्रोवाइड करवा दूगा वहां से आप डाइरेक्ट आवेदन कर सकते हैं कम्पिटर ओपरेटर के आपके आपके आपे 2420 पद रहने वाले हैं कलर कि आपके आपके आप 25,54 पदों पे पियों के आपके 396 पदों और हेल्पर के 2091 में और कस्टमर हेलपलान ऑपरेटर के सकता 141 पदों पे आपकी वेकेंशी निकल चुकी है ये vacancy आपकी all India level की रहेगी सभी candidate आवेदन कर सकते हैं लेकिन यहाप एक candidate एक state के लिए आवेदन कर सकता है multiple state के लिए आवेदन करने पर आपका forum reject हो सकता है आगे दूस्तों हम बात कर लेते हैं आपकी बाकी की other details की जैसी कि आपका यहाप eligibility criteria क्या रहेगा सबसे पहले हम बात करेंगे computer operator की post के लिए 12th pass होना जरूरी है customer help line operator की post के लिए 12th pass मांगा गया है और color की post के लिए 12th pass candidate आवेदन कर सकते हैं helper की post के लिए 8 युपास और pion की post के लिए 10 युपास candidate आवेदन कर सकते हैं यह आपकी रहेगी education qualification इसके अलावा selection process की अगर हम बात करें तो यहाँ पे candidates की short listing की जाएगी interview होगे कुछ post आपका exam भी conduct करवाया जाएगा दोस्तों आगे हम बात कर लेते है age limit का criteria की तो maximum age आपकी 40 साल की रहेगी minimum age आपकी यहाँ पे 18 साल रहने वाली है age relaxation भी आपकी दिया जाएगा SCST के candidate को 5 साल का OBC candidate को 3 साल का और PWD candidate को अलग से यहाँ पे 15 साल, 13 साल और 10 साल का category wise आपको relaxation दिया जाएगा ex-serviceman को भी यहाँ पे 5 साल का quota मिलने वाला है इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे apply कैसे करना पड़ेगा तो 28 अप्रेल से आपके आवेदन start हो चुके है आपका आवेदन का तरीका रहेगा online offline mode यहाँ पे accept नहीं किये जाएंगे valid email ID और mobile number डाल करके आपको यहाँ पे primary registration करना है उसके बाद में ही आपको पूरा detail में form भरना पड़ेगा form भरते टाइम आपको recent photograph signature इंग्लिश में ID proof 10 वी की mark sheet, 12 वी की mark sheet 10 वी और 12 वी का certificate भी चाहिए होगा date of birth के लिए application fees के अगर हम बात करें तो general EWS OBC candidates के लिए 500 रुपे, वहीं SST ex-servicemen के लिए 25 रुपे आपकी fees रहेगी जो कि आपको online payment करना पड़ेगा दोस्ति ये vacancy आपके All India level की रहेगी इसके अलावा आपको यहाँ पे last date बता देता हूँ 25 मई आपके last date रहने वाली है आवेदन स्टार्ट हो चुके है आवेदन जरूर कीजेगा अब मिलेंगे आपे next वीडियो में एक नई update के साथ ही में तब तक के लिए धन्यवाद दूस्तु